Hello दोस्तों, ये मेरे साथ में 2024 jawa 350 हाल ही में जावा ने अपनी 350 सीरीज को अपडेट किया है, जहां पर नए कलर्स इस मोटरसाइकिल के साथ में ऑफर किए हैं और कुछ नए अपडेट्स भी इस बाइक को दिए हैं। तो कलर की अगर आप बात करोगे तो ब्लैक कलर और व्हाइट कलर मैं ऑलरेडी दिखा चुका हूं। ये है मेरे साथ में jawa 350 का नया Grey Colour। यहाँ अगर आप देखोगे तो स्पार्कल ग्रे आपको मिलता है और ग्लोसी पेंट है, ये मैट नहीं है, तो दिखने में काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। आपको कैसा लग रहा है आप मुझे कमेंट में बताना। बाकी jawa 350 आपको रेट्रो स्टाइल के साथ में बाइक देखने को मिलती है। पहले यहाँ पर क्रोम जो है वो काफ़ी हैवी आपको देखने को मिलता था, टैंक वगैरह पे भी क्रोम आता था, अभी भी है, लेकिन जिन लोगों को क्रोम उतना पसंद नहीं है तो उन लोगों के लिए कंपनी ने ये नया वेरिएंट लॉन्च किया है जहाँ पर आपको टैंक पे क्रोम नहीं मिलता है। तो अभी टोटल सात कलर ऑप्शन के साथ में बाइक मिल रही है, जहाँ पर तीन कलर ऐसे हैं जिनके अंदर आपको पूरा टैंक जो है वो पेंटेड मिलेगा, क्रोम नहीं होगा, और चार कलर ऐसे हैं जहां पर पेंट के साथ में ये वाला जो पूरा पार्ट है ये आपको क्रोम पर देखने को मिलेगा। बाकी फीचर्स वगैरह की अगर मैं बात करूं तो jawa 350 एकदम रेट्रो स्टाइल के साथ में आती है और इंजन वगैरह पूरा आपको क्रोम पे मिलता है। तीन सौ चौंतीस सीसी का single cylinder liquid cooled engine है जो आपको देता है 22.2 बीएचपी की पावर और 28 न्यूटन मीटर का टॉर्क। छह गियर हैं इस मोटरसाइकिल में, लिक्विड कूल्ड टेक्नोलॉजी है, डुअल एग्जॉस्ट सिस्टम है और इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सौ पचहत्तर एम एम के आसपास है और जो इसकी सीट हाइट है वो 790 एम एम के आसपास है। तो अगर आपकी हाइट कम है तब भी आप इस बाइक को आराम से चला सकते हो, कोई दिक्कत आपको इसके साथ नहीं होने वाली है। और रेट्रो स्टाइल के चलते आपको यहाँ पर पूरा हेलोजन लाइटिंग सेटअप देखने को मिलेगा, क्रोम वगैरह आपको लाइट पे भी दिया गया है, इंडिकेटर्स भी आपको हेलोजन मिलते हैं। हालांकि हैजार्ड का फंक्शन है तो चारों इंडिकेटर्स जो है वो इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हो इसके साथ में भी। और टेल लाइट जो है वो एलईडी दे रखी है, तो यहाँ अगर आप टेल देखोगे तो ये एलईडी है। हालांकि इंडिकेटर्स पीछे भी आपको हेलोजन ही देखने को मिलते हैं। और फ्रंट में मडगार्ड वगैरह अगर आप देखते हो तो काफ़ी बड़ा है और उसके ऊपर ये क्रोम लगाया गया है और ज़्यादा इसको प्रीमियम बनाने के लिए। अब ये पर्टिकुलर कलर जो तुम मेरे साथ में देख रहे हो, यहाँ पर अगर देखोगे तो स्पोक व्हील आपको देखने को मिल रहे हैं, जहाँ पे आगे 18 इंच का स्पोक व्हील है जिसमें 100 बाई 90 सेक्शन का टायर है और पीछे 17 इंच का स्पोक व्हील है जिसमें 130 80 सेक्शन का टायर है। लेकिन अगर आप चाहते हो भाई ये कलर खरीदना है लेकिन स्पोक व्हील नहीं चाहिए, अलॉय व्हील चाहिए, ट्यूबलेस टायर चाहिए, तो उसका ऑप्शन भी कंपनी ने आपको दिया है। सात कलर ऑप्शन आपके पास हैं, सातों कलर के अंदर स्पोक व्हील और अलॉय व्हील दोनों के ऑप्शन रखे गए हैं। चाहे आप सिंगल टोन खरीदो चाहे डुअल टोन खरीदो, दोनों के अंदर ही स्पोक व्हील अलॉय व्हील आपको मिल जाएगा। स्पोक के साथ में जाओगे तो ट्यूब टायर, अलॉय के साथ में जाओगे तो ट्यूबलेस टायर मिलेंगे। ब्रेकिंग सिस्टम स्टैंडर्ड है, डुअल डिस्क है, आगे 280 एम एम का है, पीछे 240 एम एम का डिस्क ब्रेक मिलेगा और डुअल चैनल एबीएस आपको स्टैंडर्ड मिल जाता है jawa 350 के साथ में। बाकी मीटर कंसोल वगैरह को अपडेट नहीं किया है, वो सेम ही आपको मिलता है रेट्रो स्टाइल रखने के लिए। यहाँ पर सेमी डिजिटल यूनिट है जहाँ पर डिजिटल पार्ट के अंदर ओडोमीटर, ट्रिप मीटर और साइड स्टैंड इंडिकेशन है।
बाकी यहाँ पर फ्यूल गेज और स्पीडोमीटर आपको एनालॉग मिलता है और मल्टीपल इन्फॉर्मेशन के लिए लाइट्स मिल जाती हैं। स्विचेस वगैरह एकदम basic high beam, low beam, pass, indicator, horn वगैरह सब मिलता है। इधर engine kill switch, hazard button, info button है और इलेक्ट्रिक स्टार्ट का बटन है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस बाइक के साथ में मिलती हैं। साउंड सुनवाता हूँ कैसा आता है। तो आइडियली जब स्टार्ट करोगे तो कुछ ऐसा साउंड आएगा। तो jawa 350 में कुछ ऐसा साउंड आता है और ये डीबी किलर के साथ में है। अगर डीबी किलर निकाल दोगे तो फिर बाइक जो है वो लाउड हो जाएगी। सीट वगैरह की बात करूँ तो ये काफ़ी अच्छी हो गई है, कुशनिंग वगैरह आपको अच्छी मिलती है, लंबी और चौड़ी सीट है और दो लोगों के लिए भरपूर जगह तो यहाँ पर आपको मिल ही जाएगी। बैकरेस्ट वगैरह अगर आपको लगवाना है या लेग गार्ड वगैरह चाहिए तो वो सब आपको एक्सेसरी के तौर पर देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कीमत की। तो jawa 350 के अंदर जैसा मैंने कहा कि सात कलर ऑप्शन हो गए हैं, तो दो कैटेगरी बन गई हैं और चार वेरिएंट हो गए हैं बेसिकली। तो दो category spoke wheel alloy wheel है। वेरिएंट की बात करें तो चार वेरिएंट हैं, जहां पर अगर पहला वेरिएंट है कि आप ले सकते हो तीन कलर्स के साथ में ये सिंगल टोन स्पोक व्हील के साथ, कीमत शुरू होगी एक लाख निन्यानवे हज़ार रुपये से एक्स शोरूम। उसके बाद में दूसरा वेरिएंट होगा जहां पर इसी कलर के साथ में आपको अलॉय व्हील और ट्यूबलेस टायर मिल जाएंगे। दस हज़ार रुपये कीमत बढ़ जाएगी, कीमत हो जाएगी दो लाख नौ हज़ार रुपये एक्स शोरूम। लेकिन अगर आपको चाहिए क्रोम, टैंक पे क्रोम चाहिए और ये कलर सिंगल टोन वाले ना चाह के आप डुअल टोन लेना चाहते हो तो एक्स शोरूम कीमत है दो लाख चौदह हज़ार नौ सौ रुपये और वहाँ पर आपको स्पोक व्हील मिलेंगे। और उसमें अगर आप अलॉय व्हील लेना चाहते हो तो दो लाख चौबीस हज़ार रुपये आपको एक्स शोरूम देने होंगे। तो इस तरह से चार वेरिएंट कंपनी ने बना दिए हैं और मेजर जो दो कैटेगरी हैं अलॉय व्हील, स्पोक व्हील, उसके बाद में सिंगल टोन, डुअल टोन। तो इस तरह से आपको कैटेगरी देखने को मिलने वाली है। अब ये नया कलर जो Grey Colour है ये काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है। एक तो Grey Colour हमने आमतौर पर ग्लोसी फिनिश के साथ में टू व्हीलर्स में बहुत कम देखा है, मतलब मैट फिनिश में ग्रे आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। ऑलरेडी जावा येज़दी की काफ़ी सारी बाइक्स में आता था, लेकिन जावा ने ग्लोसी के साथ में दिया है और ये दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है और काफ़ी डिफरेंट फील जो है वो इसके साथ में बाइक दे रही है। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो बाइक दिखने में काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। मुझे पर्सनली अच्छी लग रही है, आपको कैसी लग रही है आप मुझे कमेंट में बता सकते हो। मैंने आपको इसका ब्लैक कलर भी दिखाया है और वाइट भी दिखाया है, ग्रे आज दिखा रहा हूँ। एक कलर की डिमांड काफ़ी ज़्यादा आ रही है जो कि है फॉरेस्ट ग्रीन, और एक और डिमांड बहुत ज़्यादा आ रही है कि jawa 350 का अलॉय वेरिएंट दिखाओ। तो देखो अलॉय वेरिएंट के तौर पर ऐसा सच कुछ नहीं है। अगर आप बाइक लेने आते हो और आपको इसमें अलॉय व्हील चाहिए तो डीलरशिप है वो इसी के रिम्स जो है वो चेंज कर देगी और इसको अलॉय वेरिएंट बना देगी। तो ऐसा कोई अलग से अलॉय वेरिएंट नहीं आने वाला है, बस आपको दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देना है और आप अलॉय व्हील ट्यूबलेस टायर के साथ में बाइक घर लेके जाओगे। तो ये एक चीज़ है। उसके बाद फॉरेस्ट ग्रीन से रिलेटेड एक अपडेट मेरे पास ये है कि आपके लिए फॉरेस्ट ग्रीन का वीडियो तो आएगा ही आएगा, साथ ही उसका एक कस्टमर रिव्यू भी आएगा। तो थोड़ा सा वेट करो, कस्टमर रिव्यू के साथ सारी बाइक की डिटेल आपको मिलेंगी और बाइक का एक्सपीरियंस कैसा रहा है ऑनर के साथ में, वो सारी बात भी हम उस वीडियो में करेंगे। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हो, वो अपडेट आप देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जैसे ही वो वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिले, उसके लिए नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। और ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में बताना। और ऐसे ही news reviews comparison detail video देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करो। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ में।